नमस्कार, मैं doctor Sudha Rani Verma naturopath Aayu Shakti health tips में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको साइटिका रोग के विषय में बताऊंगी कि उसको हम जड़ से कैसे ख़त्म करेंगे। तो साइटिका अधिकतर उन लोगों को होता है जिनके शरीर में वात अधिक बढ़ जाती है और वात बढ़ने के साथ साथ वो प्रकोपित हो जाती है, यानी वात बिगड़ जाती है। तो प्रकोपित होने का मतलब ये होता है कि जब वात बिगड़ कर और हमारे ब्लड के साथ मिल जाए तो वो वात प्रकोपित कहलाती है। तो उन्हीं लोगों को साइटिका की परेशानी होती है। अब ऐसे तो वात की प्रॉब्लम बहुत लोगों को होती है, वायु की प्रॉब्लम बहुत लोगों को होती है, गैस बनती है, लेकिन ज़रूरी तो नहीं है कि सभी को साइटिका की प्रॉब्लम हो जाए। तो साइटिका की प्रॉब्लम अधिकतर उन्हीं को होती है जिनको गैस बिगड़ जाती है। साइटिका एक नर्व है जो स्लिप डिस्क होने के कारण नस कंप्रेस हो जाती है, तो इस वजह से साइटिका की प्रॉब्लम आती है। नस कंप्रेस होने की वजह से उसमें ब्लड का फ्लो ठीक से नहीं हो पाता, जिस वजह से व्यक्ति पेन के कारण परेशान होता है। और कई बार साइटिका पेन चोट लगने के कारण भी होता है। चोट लगने की वजह से हमारी नस दब जाती है और जिसकी वजह से ब्लड की सप्लाई रुक जाती है और साइटिका पेन होने लग जाता है। और तीसरा जो इसका खास कारण है, जो अधिकतर लोगों में मिलता है, क्योंकि सबको तो चोट नहीं लगती, तो जो तीसरा खास कारण है वो कारण है हमारा डाइजेशन। तो जब हमारा डाइजेशन ख़राब रहता है, खाया पिया हमें ठीक से पचता नहीं है, अपच रहती है और गैस बनती है, जो भी कुछ खाया उससे गैस बनती है और गैस फिर नसों में इकट्ठा हो जाती है और नसों में गैस इकट्ठा होने की वजह से नसें हमारी कमज़ोर पड़ जाती हैं और ज़रा सा भी झटका लगने से साइटिका पेन की प्रॉब्लम आ जाती है, स्लिप डिस्क हो जाती है। कई बार तो रात को सोते सोते भी स्लिप डिस्क हो जाती है, क्योंकि जब गैस नसों में इकट्ठा होने लगती है तो नसों की जो ताकत है वो कम हो जाती है, कमज़ोर पड़ जाती है, नसें कमज़ोर हो जाती हैं और ज़रा सा भी झटका वो सहन नहीं कर पाती और साइटिका पेन की प्रॉब्लम आ जाती है। और साइटिका पेन जब एक बार हो जाता है तो ये कुछ ज़्यादा ही परेशान करता है। साइटिका पेन जैसे मैंने अभी कहा था एक नर्व पेन है, तो साइटिका नर्व हमारी L four, L five और एस वन से निकलती है और कूल्हे से होती हुई, काफ मसल से होती हुई कई बार अंगूठे तक इसका दर्द चला जाता है, अंगूठे तक जाती है। और कई बार ये दर्द कुछ लोगों को थाई तक ही रहता है और कुछ लोगों को काफ मसल तक आ जाता है और कुछ लोगों को अंगूठे तक आ जाता है। और जब भी कभी साइटिका का पेन आ जाता है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है, तो बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है और व्यक्ति चलने फिरने से भी मजबूर हो जाता है। अब चूँकि साइटिका का दर्द बहुत भयंकर होता है तो आज मैं आपको इसके लिए एक बेहतरीन नुस्खा बताऊंगी। अगर आप उसको कर लेते हैं तो साइटिका पेन से आपको निजात मिल जाएगी, क्योंकि उस नुस्खे को करने से हमारी साइटिका नर्व खुल जाती है, उसमें ब्लड का फ्लो बढ़ जाता है और जिससे साइटिका की प्रॉब्लम परमानेंटली ख़त्म हो जाती है।
तो आज जो मैं आपको नुस्खा बताऊंगी उसके लिए हमें हार श्रृंगार के पत्ते चाहिए। मैंने आपको दिखाने के लिए ये पत्ते ला कर रखे हैं। आप ये देखें, ये हार श्रृंगार के पत्ते हैं और इसमें छोटे-छोटे फूल भी आ रहे हैं, कलियां आ रही हैं अभी। तो हमें इन पत्तों का इस्तेमाल करना है। ये पत्ते इतने, इन पत्तों का काढ़ा इतना अच्छा होता है कि अगर आपने इनको पीना शुरू कर दिया तो पहले दिन से आपको इससे आराम मिलेगा। और इस हार श्रृंगार को पारिजात भी कहते हैं, शेफाली भी कहते हैं, शिवली भी कहते हैं और इसका बॉटनिकल नेम निक्टेंथिस आर्वेटिस्टिस है। ये जो आप देख रहे हैं पारिजात के पत्ते, हमें इसके केवल पत्ते चाहिए। तो हमें इन पत्तों को तोड़ लेना है, इस तरह से डंडी से अलग कर देना है इन पत्तों को। इस तरह से हमें इसके सारे पत्ते लेने हैं। ये तो केवल पत्ते हैं जिनका मैं अभी आपको यूज़ करने के लिए बता रही हूँ, लेकिन इसके जो फूल हैं वो सफ़ेद फूल लगते हैं और उसमें नारंगी डंडी होती है और रात को झड़ जाते हैं और सुबह बिल्कुल एक चादर जैसी बिछ जाती है। जब आप देखेंगे पेड़ के नीचे तो ऐसा लगेगा कि वाइट फूलों की चादर बिछा दी है। तो ये सर्दियों के मौसम में लगते हैं और बसंत ऋतु में इसके पत्ते झड़ जाते हैं और निष्क्रिय भी हो जाते हैं। तो बसंत ऋतु के मौसम में हमें इन पत्तों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि ये गुणहीन हो जाते हैं। तो इन पत्तों का इस्तेमाल बस बसंत ऋतु को छोड़ के पूरे साल भर आप कर सकते हैं। और आजकल तो इन पत्तों का काढ़ा बना बनाया मार्केट से भी मिलता है। अगर आपके आसपास ये नहीं लगता तो आप मार्केट से भी मंगवा सकते हैं और किसी भी आयुर्वेदिक शॉप से पता कर लें, वहाँ भी मिल जाता है। और इसके साथ साथ इनका पत्तों का आजकल ड्राई पाउडर भी मिलने लगा है, तो आपको यूज़ करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप चाहे दुनिया में कहीं भी बैठे हों, हर जगह आपको इन पत्तों से रिलेटेड इसका काढ़ा या इस ड्राई पत्ते या पाउडर आपको मिल जाएगा। और अगर आपको ताज़े मिल जाते हैं तो सबसे अच्छी बात है। और जो इसके बीज होते हैं उनका भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको इन पत्तों के बारे में बताऊंगी। तो जैसे ये पत्ते मैंने डंडी से अलग कर लिए हैं, तो आपको इस तरह से 250 ग्राम पत्ते लेने हैं। आप इसको तराजू से तोल लें, ये 250 ग्राम पत्ते हो जाएं। तो इसके लिए फिर हमें एक लीटर पानी लेना है। तो एक लीटर पानी किसी भगोने में बॉईल करने रख दें और इन पत्तों को धोकर छोटे-छोटे काट करके, जैसे हम साग बनाते हैं पत्तों को काटते हैं, इस तरह से छोटे-छोटे काट करके उस पानी में डाल दें। जब पानी करीब 700 ग्राम बचे तो गैस आप बंद कर दें। और जब पानी ठंडा हो जाए तो तब उसमें केसर की 20 धागे, केसर बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए क्योंकि आजकल नकली केसर भी बहुत मिल रहा है, और अगर आपको शुद्ध केसर नहीं मिलता तो आप बिना केसर के भी इसको यूज़ कर सकते हैं, पर कोशिश करें कि आप इसमें केसर ज़रूर डालें। तो केसर के 20 धागे आप उस पानी में डाल दें, या फिर एक कटोरी ले लें और उसमें थोड़ा सा पानी ले लें जो पत्तों का पकाया है और उसमें वो धागे डाल दें।
दो चार मिनट में वो फूल जाएंगे, उनको रगड़ के और फिर उस पानी में ही मिला दें और उस छने हुए पानी को बॉटल में भर के रख दें। तो इस तरह से आप चार बॉटल भी बना के रख सकते हैं और या फिर हफ्ते में एक बॉटल बना के रख लें, बल्कि हफ्ते में आप एक ही बॉटल बनाएं तो ज़्यादा अच्छा है। चार बॉटल का तो इस्तेमाल आपको करना है, चार बॉटल में ही आपकी समस्या समाप्त हो जाएगी। यानी एक महीने तक अगर आप इसको पीते हैं तो एक महीने में आपकी समस्या दूर हो जाएगी। तो आप एक बॉटल तैयार कर लें और उस बॉटल को फ्रिज में रख दें, क्योंकि अगर बाहर रखेंगे तो वो फिर ख़राब हो जाएगा। तो अब आप ये कहेंगे, आपका प्रश्न होगा कि मैडम फ्रिज में रखी हुई चीज़ें तो खानी नहीं चाहिए, वो ठंडा हो जाएगा। तो वो आपकी बात सही है, फ्रिज में रख के ये ठंडा हो जाएगा, तो हमें ठंडा इस्तेमाल नहीं करना है। जब हमें इसका इस्तेमाल करना है तो इसको पहले आप गुनगुना कर लें। तो हमें इसे 50 एम एल लेना है, 50 एम एल से मतलब आधा कप। तो आपको अगर ये सूट करता है तो आप दोनों टाइम ले सकते हैं, वरना एक टाइम आप इसको ज़रूर पिएं। तो रोज़ाना आपको 50 एम एल काढ़ा ज़रूर पीना है, सुबह खाली पेट पीना है, हल्का सा गर्म करके पिएं। और चार बॉटल पीने के बाद अगर आपका दर्द रह जाता है तो पीना मना नहीं है, क्योंकि किसी किसी की समस्या पुरानी होती है तो उसको ठीक होने में टाइम लगता है। तो आप इसे एक महीने से तीन महीने तक लगातार पी सकते हैं और तीन महीने के बाद आप इसको कुछ दिन के लिए छोड़ दें और फिर दोबारा बना करके इसको पी सकते हैं। और ये हार श्रृंगार का काढ़ा इतना अच्छा काढ़ा है कि ये साइटिका नर्व को तो ठीक करता ही है, लेकिन बॉडी में जितने भी जॉइंट्स हैं उन सभी को ठीक करता है और इसके अलावा ये डायबिटीज़ को भी ठीक करता है। तो इस काढ़े का सेवन आप ज़रूर करें। यानी जिनके जॉइंट्स पेन है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं और जिनको डायबिटीज़ है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं, लेकिन इसका सेवन हमें खाली पेट ही करना है। आज मैं आपको इस काढ़े के विषय में एक ख़ास बात कहना चाहूँगी, क्योंकि कुछ लोगों के कमेंट्स थे कि मैडम हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी है, पित्त बढ़ा हुआ है और जब हम ये काढ़ा पीते हैं तो शरीर में गर्मी बढ़ जाती है और हमें ये सूट नहीं करता। तो मैं आपसे कहना चाहूँगी कि हमें इसका पीने का तरीका बदलना पड़ेगा। तो जिन लोगों को वात की प्रॉब्लम है वो तो इस काढ़े को केसर डाल के आराम से पी सकते हैं, क्योंकि उनको कभी भी गर्मी नहीं होगी और वो दोनों टाइम भी पी सकते हैं। और जिन लोगों को पित्त बढ़ा हुआ है, गर्मी रहती है, वो इस काढ़े में एक कप दूध मिलाकर पिएं। तो 50 एम एल काढ़ा ले लें और उसमें एक कप दूध हल्का गर्म करके मिला लें और वो इस तरह से पिएं। जब वो इस तरह से पिएंगे तो उन्हें शरीर में कभी भी गर्मी फील नहीं होगी। और दो बार सूट नहीं करता तो एक बार पी लें। इसके अलावा जिन लोगों को कफ की अधिकता रहती है तो वैसे तो उन लोगों को वो काढ़ा भी सूट करेगा जिसके अंदर हम केसर डाल करके इसको बना के रखते हैं, लेकिन अगर वो शहद मिला करके पीते हैं तो वो और भी ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो जब आप हार श्रृंगार का काढ़ा पिएँ तो उसमें दो चम्मच शहद मिला लें।
तो इस तरह से जिनको वात पित्त कफ की समस्या रहती है तो वो काढ़े को इस तरह से पिएं तो आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और कफ वाले व्यक्ति भी इसको दो समय पी सकते हैं। इसके अलावा साइटिका पेन को ठीक करने के लिए एक छोटा सा उपाय और बता रही हूँ जो बहुत ही कारगर है और ये भी हमें खाली पेट ही करना है। तो सबसे पहले हमें प्रातः उठ कर के दस दिन के लिए एक्स्ट्रा वर्जिन नारियल तेल पीना है। तो एक्स्ट्रा वर्जिन नारियल तेल किसी भी अच्छी कंपनी का आप ले सकते हैं। और सुबह सुबह सबसे पहले जब आप उठते हैं तो 10 एम एल तेल पिएं और ऊपर से एक कप हल्का गर्म पानी पिएं। कुछ लोग पूछते हैं कि मैडम हम तेल पीते हैं तो एक कप हल्के गर्म पानी के बजाय हम काढ़ा पी लें? तो मैं ऐसा करने के लिए आपको मना करूँगी, क्योंकि ये स्थिति ठीक नहीं है। आप जब तेल पीते हैं तो उसके साथ आप केवल पानी ही पिएं और उसके आधे घंटे बाद आप या पौने घंटे बाद 45 मिनट के बाद आप ये काढ़ा पी लें। और जब आप काढ़ा पिएं तो उसके आधे पौने घंटे बाद ही कुछ खाएं। और इसके अलावा एक छोटा सा उपाय मैं आपको और बता रही हूँ जो आप सभी लोग आसानी से कर सकते हैं। तो एक 20 लीटर की बाल्टी ले लें, उसमें आधी बाल्टी पानी भर लें और पानी इतना गर्म हो कि उसे आप आराम से सहन कर सकें। तो उस पानी में आपको 20 मिनट के लिए पैरों को रखना है। जब आप 20 मिनट उसमें पैरों को डुबा के रखेंगे तो हमारी जो काफ मसल्स हैं, जो उसकी नस नाड़ियाँ हैं, जहाँ पर आपको बहुत पेन हो रहा था या ऊपर से भी आपको पूरे अंगूठे तक पेन जाता है, तो ये सब जगह काम करता है। क्योंकि जब हम पैर उसके अंदर रखते हैं तो ब्लड का सर्कुलेशन तेज होता है और साइटिका नर्व की प्रॉब्लम धीरे धीरे समाप्त होने लगती है। तो अगर आपने ये तीन काम रोज़ाना कर लिए, हालांकि ये तीनों काम बहुत आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है। सुबह आपको उठ के तेल पीना है, उसके बाद आपको काढ़ा पीना है और उसके बाद आपको पानी में जो पैर रखने हैं उसके लिए आप कभी भी रख सकते हैं। वैसे अगर सुबह सुबह नहाने से पहले रखेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि पानी में पैर रखें और उसके बाद ताज़े पानी से नहा लें या हल्के गुनगुने पानी से नहा लें। और पैर आप शाम को भी रख सकते हैं, उसका ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको सुबह ही रखने हैं। बस जब आप पैर रखें तो आपका पेट थोड़ा खाली होना चाहिए, यानी अगर आपने नाश्ता कर लिया है तो डेढ़ घंटा बीत जाए और खाना खा लिया है तो दो घंटे बीत जाए, तो उसके अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। आप रात को सोने से पहले भी रख सकते हैं। शाम का खाना अगर आप छः सात बजे खा लेते हैं तो रात को खाना खाने के दो घंटे बाद भी पैरों को आप गर्म पानी में रखें और ताज़े पानी से पैरों को धो लें और उसके बाद रजाई ओढ़ के या चादर ओढ़ कर आप लेट जाएं। आप देखेंगे कि आपको बहुत फ़ायदा होने लगा है। तो धीरे धीरे आपका साइटिका पेन समाप्त हो जाएगा। अब साइटिका पेन को अगर आप जल्दी ठीक करना चाहते हैं तो आपको इसके साथ कुछ प्रिकॉशंस भी रखने पड़ेंगे। और सबसे बड़ा प्रिकॉशन तो ये है कि आप अपने भोजन को ताज़ा खाएं, बासी कभी ना खाएं, क्योंकि बासी जितनी भी चीज़ें हैं वो सब गैस बनाती हैं। इसीलिए हमेशा मना करते हैं कि डिब्बा बंद खाद्य पदार्थ ना खाएं, पैकेट वाले फूड ना खाएं, जंक फूड ना खाएं, क्योंकि ये सारी चीज़ें गैस बनाती हैं और जब गैस बनती है और गैस नसों में चढ़ती है तो साइटिका प्रॉब्लम को क्रिएट कर देती है। जिनको प्रॉब्लम है उनकी साइटिका नर्व में पेन होना शुरू हो जाता है। आपको एक काम ज़रूर करना है कि हमेशा ताज़ा ही खाना खाना है और मिर्च मसालों से दूर रहना है। ज़्यादा मिर्च मसालों से पेट में जलन भी होती है, गैस भी बनती है। और इसके अलावा आपको ठंडी चीज़ों से भी परहेज़ रखना है या ठंडे स्थानों पर ना जाएं। जिस वक्त आपको दर्द हो ठंडे स्थान पर ना जाएं। और ठंडी चीज़ों से परहेज़ इसलिए ज़रूरी है कि इससे स्वेलिंग हो जाती है। कई बार क्या होता है कि अधिकतर बच्चे आजकल ध्यान नहीं देते इस बात पे कि हमें खाना किस तरह का खाना है या खाने के साथ हमें क्या लेना चाहिए। अब कई बार वो खाना खाते रहते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते रहते हैं, खाना खाते रहते हैं, ठंडी लस्सी पीते हैं। तो अगर आप खाना खाने के साथ में ठंडी लस्सी पियेंगे, कोल्ड ड्रिंक पियेंगे या ठंडा पानी पियेंगे या आइसक्रीम खाएंगे तो ये सारी चीज़ें हमारी जठराग्नि को कमज़ोर करती हैं। तो एकदम तो नुकसान नहीं करती, लेकिन जब आप अक्सर ये करने लगेंगे धीरे धीरे जठराग्नि मंद पड़ने लग जाएगी और फिर गैस बनने की प्रॉब्लम आ जाएगी। इसलिए जब भी आप खाना खाएं उसके साथ में एक गिलास हल्का सा गर्म पानी पिएं, वो आपकी जठराग्नि को प्रदीप्त करेगा, आपके भोजन को पतला करके ले जाएगा और आपका लीवर प्रॉपर फंक्शन करेगा। तो जब आपका लीवर प्रॉपर फंक्शन करेगा तो इस तरह की समस्या, जो गैस की समस्या, वो कभी नहीं होगी। और जिस वक्त आपको साइटिका पेन हो रहा हो उस वक्त तो आप ठंडे से बहुत ही ज़्यादा प्रिकॉशन रखें, ठंडे से बहुत बचें। ठंडे से नहाना भी नहीं है, चाहे गर्मी का मौसम हो तभी भी आपको ठंडे पानी से नहीं नहाना है, हल्का सा गर्म करना है। तो मुझे उम्मीद है आज की जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी और आज की जानकारी आपके बहुत काम आएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।